घर में एक बेटा और एक बेटी हैं जो काफी शरारती हैं, लेकिन उनके लिए घर में बेडरूम नहीं है, इसलिए पापा उनके लिए एक बेडरूम बनाते हैं। सबसे पहले मजबूत लोहे से दो बेड स्ट्रक्चर बनाएंगे, जिसे अच्छे स्क्रू से दीवार में कस देंगे, जो बेड को गिरने से रोकेगा। साथ ही वुड फ्लोरिंग करके कंफर्टेबल गद्दा रखेंगे, जिस पर दोनों बच्चे आराम से सो सकेंगे। बेड के नीचे ड्रॉवर होगा, जिसमें बेटी के मोजे और बेडशीट रखेंगे। ऊपर के बेड को वुड प्लाई से घेर कर एक अच्छा विंडो लगाएंगे, जिससे बेटा सोते समय नीचे नहीं गिरेगा। सामने अलमीरा बनाएंगे, जिसमें ठंड की रजाई और बेटी के सभी कपड़े रखेंगे और पास ही स्टडी टेबल और रैक बनाएंगे, जिसमें बेटी के पुस्तक और कुछ खिलौने रखेंगे और टेबल के सहायता से बेटी अपना होमवर्क करेगी। साथ ही वुड प्लाई से दीवार बनाकर एक दरवाजा भी लगाएंगे, जिससे बेटी का बेडरूम अलग हो जाएगा। बेटा को बेड पर जाने के लिए सीढ़ी बनाएंगे, जिसमें ड्रॉवर भी होगा, उसमें बेटे के मोजे रखेंगे और बगल में एक रैक बनाएंगे, जिसमें बेटे के मनपसंद खिलौने रखेंगे। पास ही स्टडी टेबल और रैक बनाएंगे, जिसमें बेटे के पुस्तक रखेंगे और टेबल के सहायता से बेटा अपना होमवर्क करेगा। दरवाजा के पास एक रैक बनाएंगे, जिसमें बेटे के सभी कपड़े रखेंगे। अब अंत में आप देख सकते हैं बेटा और बेटी के लिए शानदार बेडरूम।